विल्कम टू माई चैनल टेक मेकानिकल एन इलेक्टिकल नेशनाल काउंसिल अफ साइन्स म्यूजियम एनसी एसेम का तरफ से एक लेटेस्ट रिकूर्ट में निकलके आया है आई टेए पस और डिप्लोमा पस टूडेंट के लिए ए अलोभर इंडिया पर्मानेंट जॉब हैं और इसका नोटिफिकेशन नमबर आप देख सकते हैं 02-2023 मिनिस्ट्री आप कल्चर गोव्मेंट आप इंडिया का अंडर नसी एसेम आता हैं और इसमें नेम आप दा पोस्ट नमबर आप पोस्ट यूनिट और कैटागोरी वाइस कितना सीट है ओ भी आपको बताया गया है अफिस एसिस्टेंट ग्रेड थ्री नमबर आप पोस्ट थ्री और जिसमें NC-SM कलकाता में तीन पोस्ट हैं और उसमें अंडिजब का एक, SC का एक और OBC का एक सीट है और इसका बाद एक पोस्ट Science City कलकाता में हैं जो OBC student के लिए हैं इसका बाद Artist A के लिए एक पोस्ट है Central Research ल्यक्त के लिख में इसके ईए पर कोस्जेद करेंग यहारान यहाराइद लांड बसमारान फोग तीमें मुआझर कोष्जाम इसको पाइप के लिख सेंटी क्या बॉश एक seat है ठीक है अंडिजब के लिए इसका बाद technical assistant A इसमें दो पोस्ट है Central Research and Training Laboratory कोलकाता में दो seat है Exhibition Assistant A में एक seat है और SC में एक seat है Central Research and Training Laboratory कोलकाता में एक seat है Education Assistant A के लिए एक seat है अंडिजब काटागोरी में और Regional Science City लोखनों में इसका seat है इसका बात सबसे पहले इसका Scale of Pay कहां पे Posting Educational Qualification इसका बढ़ में बताया गया है Office Assistant Grade 3 के लिए इसमें आप देख सकते हैं कहां पे कितना Post है और मैं आपको पहले बता दिया हूँ और इसका Scale of Pay इसका आपको सेलारी मिलेगा और इसका स्टार्टिंग सेलारी बात करते हैं और आवर्ड दिया है दस अजर पांसो स्रस नोहाज़ा ओके एज लिमीट आपका दिया गया है not more than 25 इयर्स इसमें आपको बताया जा रहा है और इसका बाद डिजर्ब केटागोरी जो भी है आपको क्या क्या काम करना पड़ेगे इसका बारे में आपको बताया गया है और इसका बाद एडूकेशनल क्वालिफिकेटिन डिप्लोमा या सर्टिफिकेट इन फाइन कमर्सेल आर्ट में आपको होना चाहिए और एटलिस दो सल का अपका होना चाहिए कि क्या का में एक सेथिव के अपका होना चाहिए मतलब एस ईसल होने का बद और इसका बाद और एक बताया है गिए हैं आपको 254 रुपया मिलेगा गुहाटी में और लखनो में मिलेगा 32304 रुपया अपको 35 रखा गया और अपट अपर एज लिमिट रखा गया और अपर अपर अज लिमिट रिज़िए के लिए जैसे 5 साल का रिलाक्सान मिल जाएगा SCHT student को और 3 साल का मिलेगा OBC student को Job description में आपको क्या क्या काम करना पड़ेगा वो आपको बताया गया है Technical assistant के लिए आपको कितना post बताया गया इसका basic पे 2900 और इसका level 5 में आपको salary मिलेगा इसका जो starting salary होगा 53,148 रुपया Okay, essential qualification आपका होना चाहिए electronics के लिए diploma course in electronics होना चाहिए और computer science के लिए diploma course in computer science और निलिट के यह आपका level का diploma या information technology आपका certificate होना चाहिए Otherwise bachelor of computer application BCA या computer science आपका qualification होना चाहिए तो एई आपको बताया है इसका बाद आपका job description के है ओभी आपको बताया गया है नेक्स्ट आगर चल जाते हैं इसका बाद educational assistant इसका भी आप देख सकते notification आपको मिल जागा मेरा telegram group पर description box में link दिया है तो form फिर आप कैसे करना पड़े हो भी मैं आपको step-step बता दूँगा और कैसे आपको apply करना पड़ेगा online mood में आपको apply करना पड़ेगा जो भी important चीज़े में आपको बता देता हूं इसका फी आपको कितना payment करना पड़ेगा 885 रुपे आपको payment करना पड़ेगा मतलब बहुत ही जादा इसका online fee रखा गया तो आप लोग अभी भी इसको apply कर सकते हैं ठीक है और जो भी student interested है फिर भी आप लोग fee के लिए साथ पीछे हट जाएंगे बट इसमें fee का चक्कर में बहुत सारा student भी form फिलब नहीं करने वाल है ठीक है तो आप लोग ऐसे ही आप job notification पाने के लिए चैनल को subscribe कर लेने मिलते नेक्स्ट वीडियो में टाटा बाई बाई